14 से 15 साल के बच्चे जाते हैं उनके हाथों में जंडा देकर कहते हैं कि जैसे रियाम बोलो नहीं बोलोगे तो दिक्कत होगा बिहार सरीफ में दंगा हुआ है लेकिन उस तरीके से नहीं हुआ जिस तरीके से लोगों ने दिखाया दिल्ली से एंकर आती हैं और अपने कैमेरा मैन को कहती हैं कि फोकस करिये उस घर पे जहां लोग नहीं दिखाया गया तमाम मुसल्मानों के घर में भगवा जंडा लह रहा है लेकिन उनकी मर्जी से लह रहा है वो तो अभी है सोच रहा होगा कि हम राम बनके का सुरुआर उनके घर वाले सोच रहे होंगे हम बेटे को राम नहीं बनाना चाहिए था गुली लग गया बिचारा मर गया नलंदा में चूक हुई है प्रसासनी चूक हुई है राम नौमी के जुलूस के दोरान सासा राम और नलंदा की हिंसा को लेकर सोचल मीडिया पर तरह तरह की अफ़वाय फैलाए जा रही है दोनों पक्ष के तरफ से दावा किया जा रहा है जो लोग दंगाई है जया फिर उनके समर्थन करते हैं इसे बीच हमारे सोयोगी ससांक वहाँ पे 24 गंटा को वक्त भी ताया एक नहीं दो नहीं दस वीडियो बनाए और दोनों पक्ष की राय को जाना और समझा और आपको सटिक जानकाड़ी दी कि आखिर विवाद का सुरुवाद कहां से हुआ आखिर क्यों विवाद हुआ हिं लिए पर गांड़ी देने से पहले मैं एक बात कहूंगा कि अगर आपको इस पूरी घटना की जानकारी प्राप्त करनी है तो हमारे चैनल पर आकर तमाम उन वीडियो को देखिए जो हम जाकर वहाँ पर कर क्या है सारी स्टोरी को हमने कवर किया है और आप जाईे वहाँ प लेकिन उस तरीके से नहीं हुआ जिस तरीके से लोगोंने दिखाया जिस तरीके से बड़े-बड़े मीडिया चैनल जो युद्ली से आकर यहां पर एक भयावा इस्तिति को दिखार रहे हैं कि अपने कैमेरे के एंगल को चिंज करके बता रहे हैं कि पूरा बिहार जल रहा है बिहार सरीफ जल रहा है आप एक बात को समझे कि दिल्ली से एंकर आती है और अपने कैमरामेन को कहती है कि फोकस करिए उस घर पे जहां लोग नहीं दिख रहे हैं जो घर नया है मैं वहाँ पर खड़ा हूँ औ को फैलाएं जाता है आप इस बात को समझे कि नए घर के उपर कैमरे को फोकस करके यह कहा जाता है कि हिंदू पलायन कर रहे हैं बिहार सरीफ से हिंदू पलायन कर आपने भी उस खबर को देखा होगा आप लोगों ने भी देखा होगा लेकिन यह खबर बिल्कुल बेभुन उस में दंगा होता है और उसके बाद उसको हिंदू-मुस्लिम का यह दे दिया जाता है उसके बाद घर दुकाण-मकान सब कुछ जल जाते हैं महजीद, मदर्सा, सब कुछ जलता है, कुरान जलता है और दिल्ली में बैठे मीडिया हाउस, बड़े-बड़े मीडिया हाउस www. Lac。 हिंदु पलाएन कर रहे हैं। मुसल्मान बहुत कम दिखे होंगे। मुसलमान के डर से हिंदु पलाएन कर ये만 टी वी चैनल पर मैंने देका, isnK abilities ने क्या चला रहे हैं। मैं वहां से आया हूं। मैं ने वहां की कित तमाम चीजों को वहां की शुरी को मैंने कभर कि आ और उसके बाद मैं जब टी बी पर मैं आ कर भाहूं आ जा कर बाद ऑन देख रहा हूं अपने घर पे जाकर पीवी कहन कर रहा है वह दो नहीं हो थे आल पर मैं जब बिहार सरीप से बहार निकला रास्ता बटकते बटकते तो एक वेक्ति मुझे मिला मैंने कहा कि कहा जाएगा तो करें मत जाएए मुसल्मान सब काट रहा है बीस लोगों को काट दिया मैंने का ऐसा कुछ नहीं है मैं वहीं से आ रहा हूं सब कुछ अच्छा है उसके जब मैं वहां से निकला तो एक चाय के दुकान पर रुका वो कह रहा है कि भाईया बिहार सरीप में 200 लोगों को काट दिया चास बीस से दोसो समझे कि डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है पटना में किसी से पूछेगा उका देगा 2000 लोगों को काट दिया गया अफवा है ताम पेट्रोल बंप फेके गये हैं एक सच्चा ही है और हमने वीडियो में देखा की जो हिंदूर-मुसल्मान की बात कही जा रहे यह सच्चा है इस बात को कोई अग्नौर नहीं कर सकता दंगे हूँस बात को को जुटला नहीं सकता है लेकिन वहीं से लोगा एक तास्विर नि नहीं देखें बता रहें महजिद का फोटो सेर किया गया यह कहकर कि महजिद को जला दिया गया है वो अफवा था महजिद का गेट था उस गेट के अंदर आप जब इन करियेगा तो उसमें एक फल की दुकान थी उस फल की दुकान में आग लगा था महजिद में नहीं लगा और तस्बीर ऐसे ली गई थी जिसमें देखा जा रहा था कि महजिद में आग लगा है और सोशल मेडिया पर उस फोटो को तीजी से वाइरल किया है फोटो करापर का क्वालिटी का ये कि वह प्यजडी कर रखा था वो चार घर के हिंदू आकर उस हिंदू के घर की महिलाएं आकर उनके घर के बच्चों को और महिलाओं को अपने घर में ले जाकर सेफ किया ये हिंदू-मुस्लिम की एक्ता का परिचे है भाईचारा है आप इस बात को समझेए कि अभी भी बिहार सरीफ के तमाम मुसल्मानों के घर में भगवा जंडा लह रहा है लेकिन उनकी मर्जी से लह रहा है मैं ऐसे मौले में गया था जहां पर मुसल्मानों का घर था उनके घर पर भगवा जंडा लगा है वो भी आप ख़बर देख सकते हैं उस पर भी मैंने पूछा कि आपके घर पर भगवा जंडा है तो उन्होंने कहा कि बिल्कूल ये मेरे बगल के हिंदू है तो इनके घर कुछ होता है तो मेरे घर में जंडा लगाते हैं मेरे घर कुछ होता है तो इनके घर में जंडा लगाते हैं हमें कोई दिक्कत नहीं है बाहरी लोग आते हैं और इस तरीके से करके लेकिन वह कौन लोग थी जब आप दोनों पक्षों से बाद कर रहे थे, हिंदू परिवार से, पिरित, मुस्लिम परिवारों से, तो आखिर क्या, कॉमन बाते क्या थी? दो लोगों पर उठा और आप देख सकते हैं, एक बजरंगदल और एक आरेसिस, लोग का नाम आ रहा था, कि ये लोग आय हुए थे, हम पुष्टी नहीं करते हैं, वहां के लोग नहीं थे, वहां के लोकल लोग नहीं थे, क्योंकि बिहार सरीफ, अगर मान के चलिए, एक गा लोगा, लेकिन वहां के लोग कह रहे थे, कि लोकल भाया कोई नहीं आया था, लोकल हम एक दूसरे से मिल कर आते हैं, आप इस बात को समझे कि, अगर किसी का घर जला है, दो बस जली है न, मुस्तफा खान और मुस्तजा खान का बस जला है, वहां हिंदू काम करते थे, ड्र मुस्लिम काम करते थे, उसका रोजी रोटी खतम हो गया, भुड़ा केंपस जल गया, बचा क्या, और सांग सुरुवात होती है कि भाई, आखिर इसकी सुरुवात कहां सुई, राम नोमी का जुलूश जा रहा था, अचानक ऐसा क्या हुआ, चुकि एक पक्ष दवा कर रहा सोसल मेडिया पर जो दंगायू को समर्थन करते हैं, कि मुस्लिम मुहले से जैसी ही राम नोमी की जुरूश गुजर रही थी, किसी ने पत्थर मार दिया, क्या सच्चाई ची लोगों से बात किया, तो हिंदू पक्ष पहले मुझे मिले, जब मैं भिहार सरीफ में इन कर रह मैं वहां दिखा रहा था, तब तक चार हिंदू लोग आए, उन्होंने बताया कि यहां ऐसा हुआ है, कि हम लोग जुरूश लेके जा रहे थे, राम नोमी का जुरूश जा रहा था, और बिहार सरीफ एक ऐसा सहर है, जहां हर एक किलो मीटर पे आपको एक मस्जिद मिलेग और जो रोड मैप था, उस रोड मैप में दो महजिद थे, ठीक है, जो रूट टैक किये गये थे, उसमें दो महजिद पढ़ना था, और सबसे बड़ी बात कि जो अखारा के तरफ जुरूश जा रहा था, तो उसमें एक महजिद पढ़ता है, वही जो मदरसा जीजिया, जि लोगों ने पथर चलाया, हिंदू पक्ष का कहना है, मुसल्मान पक्ष का कहना है कि हमारे तरफ से कुछ लोग बिहार सरीफ के बस इश्टेन के पास जल पिला रहे थे, पानी पिला रहे, सरबत पिला रहे थे, और उस वक्त 14 से 15 साल के बच्चे जाते हैं, उनके हातों में जंडा देकर कहते हैं कि जै सिरी राम बोलो, नहीं बोलोगे तो दिक्कत होगा, वो लोग नहीं बोलते हैं और उसके बाद वहीं से मामला सुरू हो जाता है, लेकिन हम कह रहे हैं कि हम इसका दावा नहीं करते हैं, पूश्टी भी नहीं करते हैं, क्योंकि जहां जहां ये बाते उठी है हिंदु पक्ष का रहा है कि जो पत्थर चला है अब मुस्लिम पक्ष जो कह रहा है कि जैसे रिराम के नारे लगा है वो दोनों जगह ओपर CCTV है काम कर रहे हैं प्रमान तो है जाएगा बहुत जल्द प्रमान मिलेगा और कारवाई हो भी होगी लेकिन जिस तरीक किया जा रहा है कि एक पक्ष पलायन बिल्कुल गलत है और सबसे बड़ी बात मदरसा जला है इस बात की मुझे भी तकलीफ है क्योंकि जिस तरीके से मेरे लिए राम चरीतर मानस है हिंदूों के लिए उस तरीके से मुसल्मानों के लिए कुरान है और कुरान जब जब जला और 2023 में उसमें आग लगा दिया गया एक तस्वीर जो निकली और एक चर्चा जो है कि एक बच्चे की भी मौत हो गई तो बिल्कुल एक बच्चे की मौत हुई है जिसने राम की भूमिका निभाई जो राम बना था तरको निभाई प्ले कर रहा था था उस मासूम बच्चे क उस बच्चे का कोई कसूर नहीं था उस बच्चे का बोट अभी है सोच रहा होगा कि हम राम बनके कसुरवार उनके घर वाले सोच रहे होंगे हम बेटे को राम नहीं बनाना चाहिए था गुली लग गया बिचारा मर गया और एक बुजूर्ग के मरने की खबर है दो लोग प्रसासन को लेकर यहीं थी दोनों पक्स के तरफ से प्रसासन नाम की कोई चीजी नहीं थी वहां देखे इस बात पर हम बिलकुल कहेंगे ब्यार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार हमेशा कहते हैं कि प्रसासनिक विवस्ता मेरी बहुत मजबूत है और हलाकी हुई भी यू यहाँ के SP cm NBA को चिंज करिए यहाँ के SP और DM यहाँ के SP और DM बहुत ही बेकार हैं पहले भी ऐसा हुआ है लेकिन पहले के SP DM थे बहुत अच्छे थे इस बार के SP DM को यह पता था कि राम नौमी में ऐसा कुछ होगा लेकिन जान बूचकर चार लेडिस को आप जूल्स को संभ इसत पार ता है महिला पुलीस से, आप और जगहों की तस्वीर देखे, कितना पुलीस बल है तैनात है, जुलूश को संभालने के लिए, तो पुलीस बल की तैनाती होनी चाहिए थी, जब आपको पता है की रूट जो बना है, उसमें महजिद पड़ेगा, उसमें मदर्सा शरीप में जब मैं गया तो लगबक 30 जगों पर मुझसे 50 बन गई है बिलकुल हर 10 मिनट आपको साइरन का वाज सुनाई देगा लेकिन उस दिन उस दिन इसके 1% पुलिस वाले वहां नहीं थे ऐसा मैं नहीं बलकि वहां के लोकल लोग कह रहे हैं कि जितना पुलिस बल आज ह उतना पुलिस बल उसका एक प्रसेंट भी नहीं था और इसके दोसी कौन है SP और DM है तो उसे सवाल तो पूछा जाना चाहिए और DGP साहब मुझे लगता है कि बिलकुल पूछेंगे आप जब बहतर घंटे पर वहां जाते हैं और उसके बाद लगतार पुलिस जो है वह प बिहार सरीफ में घुसेगा तो आपके दिमाग में जानते ही क्या चलेगा आपके दिमाग में वो करोना टाइम का दोर याद आएगा वो बैड़ मैं देख रहा था कि एक महिला जा रही है पुलिस वालो है कहा वो इतना तीज दोरी इतना तीज दोरी वो क्यों वो डर के सा आए मिजीरा इसका सीधा कारण वहां की जिला परसासन है चुकि जिला परसासन मुस्तेदी से पहले से प्लान की हुई थी चुकि जुलूस के लिए रोड मैप जो तै किया गया था किस रूट से जाएगी उस रूट में कई मस्जिद थे कई मुस्लिमों के महले थे और इस कि संका जो है पहले जताई जा रहे थी कि कुछ हो सकता है कुछ अनहों हो सकता है कुछ लोग बाहर से आये हैं वाट्ट सब ग्रूप पे मैसेज बारल किये जा रहे थे तमाम चुझों के मद्दे दर जो प्रसासन का रोल रहा वो बिल्कुल भी जीरो रहा यह हम नहीं बलक के मुख्य मंत्री चुकि वो ग्रह मंत्री है तो ऐसे में उनको भी जवाब देना चाहिए कि आखिर क्या कुछ अपडेट आया चुकि गरपताड़ी जो हुई है जो ख़बर आ रही है कि जारत लोग बाहरी है तो फिर सवाल है कि अगर बाहरी है तो पुलिस क्या कर रही थ अगर बाहरी है अगर घटना को अंजाम दे दिया गया हिंसा हुई तो फिर बड़े अधिकाड़ियों पर करवाई क्यों नहीं इन सवालों के साथ आपको छोड़ जाते हैं देखते रहे हैं टॉप रौसकार